Hello everyone, welcome back to my channel that is English field. यहाँ पे आपकी प्रिपरेशन होती है TGT, PGT, LT grade की। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो है वो इम्पॉर्टेंट है, रिक्वेस्टेड वीडियो है। कमेंट्स आ रहे थे कि मैम galsworthy पूरा कंप्लीट कराइए, उनके नॉवल और प्लेस जितने भी पॉइंट्स हैं। और आपको पता है कि English field से अगर आपके पास में कोई भी टॉपिक छेड़ा जाता है या फिर कोई भी वीडियो पोस्ट होता है तो उसमें कुछ भी चीज़ आपसे हिडन नहीं रखी जाती, हाइड नहीं की जाती, सारे पॉइंट्स तिनके के बराबर पॉइंट्स भी आपसे डिस्कस किए जाते हैं। और आज का जो वीडियो है वो इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि galsworthy के जितने भी, अ, प्लेज हैं या फिर आप कह सकते हैं जितने भी उनके वर्क हैं, उन सबकी थीम को मैंने डिवाइड किया है जिससे कि वो आपके लिए इजी हो जाए लर्न करने के लिए, क्योंकि कुछ ऐसे मेजर क्वेश्चंस हैं जो इनमें से हमेशा पूछे जाते हैं और 110% ये क्वेश्चन आएगा। तो एक ही वीडियो में आपको एक तरीके से उसको पूरी तरीके से ग्राफ उसका डिज़ाइन कर दिया गया है। तो आइए देखते हैं वो क्या है और आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। So without wasting any time let's start. So friends, जितने भी galsworthy के वर्क हैं उनको अलग-अलग कैटेगरीज में थीम वाइज डिवाइड किया गया है और थीम से रिलेटेड क्वेश्चन आपको श्योर शॉर्ट मिलेगा ही मिलेगा। सो यू शुड नो कि कौन सा उनका वर्क और उसके अंदर क्या एसेंस है, क्या उसके अंदर थीम निकल कर आती है। और एक ही वीडियो में आपको ये डिस्ट्रीब्यूट करके दे दिया गया है जिससे ये ईजी हो जाएगा आपको रिमाइंड करना और एक क्वेश्चन आना आना है। तो देख लेते हैं। According to theme and essence or subject matter, plays of Galsworthy can be divided into 5 categories. तो हमने डिवाइड किया इनके जितने भी प्लेज हैं उनको कितनी कैटेगरीज में, 5 कैटेगरीज में। तो आइए देखते हैं first category family relations. Family relation से रिलेटेड जो भी कैटेगरी, अ, है और जो प्लेज बिलोंग करते हैं वो है Joy, the fugitive, a family man. ये थी हमारी फर्स्ट कैटेगरी और थीम थी family relations. Next is the problems of outcast. Outcast से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं जो मैंने बताया कि ये सोशल ट्रेजेडीज़ को ज़्यादा डिपिक्ट करते हैं इनके वर्क, तो उसमें आता है विंडोज़ एंड द पिजन। इसी तरीके से आपको ऑप्शन में दे दी जाएगी थीम अलग-अलग, जो थीम हमने यहाँ पे डिस्क्राइब की है और डिस्ट्रीब्यूट की है, और फिर उस आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना होगा। Now third is tragedy of idealism. Idealism कौन-कौन से उनके वर्क में दिखाई देता है? The mob, a bit of love. Next is.
Social injustice exist in society. ठीक है, सोशल इनजस्टिस कहाँ पर दिखाई देती है, उनके कौन-कौन से ऐसे वर्क हैं? The silver box very famous, justice, escape, the forest, the show. तो ये पाँच ऐसे उनके वर्क हैं जिसमें सोशल इनजस्टिस इसकी थीम है। अगर ऑप्शन में सोशल इनजस्टिस आता है तो इन पाँच, अ, वर्क में से आपको एक उसमें ज़रूर मिलेगा and that would be your correct answer. Next is feelings related to caste. अब कास्ट से रिलेटेड जो, अ, बोलते हैं जिसको कास्टिज्म, जात पात की जो बातें होती है, ठीक है, इनडिस्क्रिमिनेशन जो होता है, तो ये सारी चीज़ें किस में देखने को मिलती हैं? लॉयल्टीज़ जो कि थ्री एक्ट्स में है and it is a drama. हाँ, ये भी ज़रूरी है, ये क्वेश्चन भी आता है और आता हमेशा आता है, आप देख लीजिएगा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में भी, इस चैनल पे भी अपलोडेड है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। थ्री एक्ट्स में कितने एक्ट्स में ये प्लेस डिवाइडेड है, ठीक है। अब स्ट्राइफ है, ये भी तीन एक्ट में है। The skin game also in three acts, it is a tragic comedy. The eldest son, this is a drama and it is a three act. Three acts में ये भी डिवाइडेड है, ठीक है, थ्री एक्ट में ये है द एल्डेस्ट सन। ये थे जिसमें फीलिंग्स रिलेटेड टू कास्ट दिखाई देती है। अब आप पूछेंगे कि ये याद कैसे रहेगा, तो अगर इसको और भी इजी बनाना है, मैंने अपने वीडियोस में भी बताया है जो पहले अपलोड किए हुए हैं कि जब भी आप किसी राइटर की स्टडी करने जाएँ, whatever the topic is that doesn't matter, you should go through the historical background, you should go through the interest of writer, uh, and even you should search for the biography. Biography doesn't mean the facts and figures, biography means कि उनकी इंटरेस्ट किसमें था, स्टडी उन्होंने क्या-क्या चीज़ें की, क्या चीज़ों से उन्होंने सफ़र किया, क्या एक्सपीरियंसेस थे उस, उनके, because easily those kind of experiences which belong to that writer you can see in their work also. तो उसकी जब पिक्चर क्लियर हो जाती है तो उससे और भी इजी होता है किसी चीज़ को समझना या फिर उसको लर्न करना। और डायरेक्टली अगर आप किसी भी mcqs को सॉल्व करने जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा वो टफ भी लगता है, and I as I always say it's not tough, but आपको उस तरीके से काम करना पड़ेगा इन अ राइट डायरेक्शन। तो ये थी थीम, और एक्ट वाइज भी मैं आपको और बता दूँगी कितने कितने एक्ट्स में डिवाइडेड हैं। एक इसमें क्वेश्चन आता है ड्रामा कौन सा नॉवल है, कौन सा फर्स्ट है, कौन सा सेकंड है, तो ये सारी चीज़ें तो उसका नेक्स्ट वीडियो आपको मिल जाएगा, उसको आप ज़रूर देखिएगा। वीडियो छोटे-छोटे हैं बट ब-, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, मैं बार-बार मैं कह रही हूँ। So keep watching, thank you so much.
If you are visiting my channel for the first time, so please subscribe the channel and hit the bell icon so that यहाँ से कोई भी अगर नया वीडियो पोस्ट होता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और आप उसको देख सके बिना सर्च किए। थोड़ा सा भी अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो please hit a like button, like ज़रूर करके जाइएगा because it gives encouragement to upload more and more videos. और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाने का हमारा भी मन करता है। और कम्युनिटी फ्रेंड्स में शेयर कर लीजिएगा because knowledge is name of sharing. अगर कुछ अच्छा होता है तो हमें शेयर करना चाहिए, बाकी आपकी मर्जी है। If you have any of the doubts or question regarding your syllabus or topic, or you want me to explain any topic, then you are free to comment in comment box. Please leave your comment and your feedback. और इसी तरीके से आगे Galsworthy से रिलेटेड बायोग्राफी ऑलरेडी अपलोडेड है, क्वेश्चन सीरीज ऑलरेडी अपलोडेड है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी हैं, तो वो सारे देख के आप ज़रूर देखें। आई बटन में भी आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। और फॉलो करिए and keep preparing in a very good way. Thank you so much for watching and giving your precious time.